हेलो बच्चों, Vidya Question Bank की स्पेशल क्लासेज में आपका स्वागत है। इन क्लासेज के अंदर हम आपके लिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आए हैं जिनके एग्जाम के अंदर आने की संभावना बहुत ज़्यादा है, यानी कि ये क्वेश्चन हर साल आते हैं। इस इन चैप्टर्स के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं वही हम सबको तैयार करने हैं। उनको आप लिखने की, समझने की प्रैक्टिस करेंगे और एग्जाम में इनको पाएंगे तो आप बहुत, बहुत अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, मनुष्य की आँख के निकट बिंदु तथा दूर बिंदु से क्या तात्पर्य है? स्वस्थ आँख के लिए इनका मान लिखिए। आंखें जो होती हैं, आँखा, आँखों के अंदर एक कई सारी संरचनाओं से मिलके एक ऐसा लेंस होता है जो कि हमें किसी वस्तु को दिखाने के लिए उत्तरदायी होता है। तो नेत्र का जो लेंस होता है ये अपनी समंजन क्षमता के अनुसार प्रतिबिंब को इस तरीके से एडजस्ट करता है, वस्तु को इस तरीके से एडजस्ट करता है कि प्रतिबिंब हमारा रेटिना के ऊपर बने। तो जो मनुष्य की आंख का निकट बिंदु होता है वो कितना होता है? वो 25 सेंटीमीटर होता है। यानी कि 25 सेंटीमीटर पर रखी वस्तु को मनुष्य की आंख जो होती है बहुत स्पष्ट तरीके से प्रतिबिंब के रूप में देख सकती है। लेकिन अगर इससे कम ये दूरी हो जाती है तो वस्तु जो होती है हमें स्पष्ट नहीं दिखाई देती है, यानी कि आंख अपनी समंजन क्षमता को पूरा नहीं कर पाती है, पूर्ण नहीं कर पाती है। और जो दूर बिंदु होता है, दूर बिंदु वो होता है जहाँ पर बिना समंजन क्षमता लगाए आंख जो होती है किसी वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकती है। और ये जो दूर बिंदु होता है ये इनफाइनाइट के ऊपर होता है, यानी कि जो निकट बिंदु होता है, निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर पर और जो दूर बिंदु होता है वो इनफाइनाइट पर होता है। तो इन दोनों ही स्थिति में, इन दोनों के बीच की स्थिति में आंख जो होती है अपनी समंजन क्षमता को लगाकर किसी भी वस्तु का स्पष्ट प्रतिबिंब जो है वो रेटिना के ऊपर बना सकती है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तु को सुस्पष्ट नहीं देख पाते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि 25 सेंटीमीटर पर रखी वस्तु को जो होती है आंख अपनी समंजन क्षमता लगाकर उसका प्रतिबिंब जो होती है स्पष्ट रूप से रेटिना के ऊपर बना सकती है, यानी कि वस्तु हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। लेकिन मनुष्य की आंख का जो निकट बिंदु होता है वो 25 सेंटीमीटर होता है। इससे कम दूरी पर अगर कोई वस्तु रखी हुई है तो नेत्र अपनी समंजन क्षमता लगा के उस कितनी भी पूरी समंजन क्षमता का इस्तेमाल करके उस वस्तु को, वस्तु का प्रतिबिंब स्पष्ट रूप से रेटिना पे नहीं बन पाता है, जिसकी वजह से हमें 25 सेंटीमीटर से कम दूरी पर रखी वस्तु जो होती है वो बहुत अच्छे तरीके से नहीं दिखाई देती है।
दृष्टि दोष क्या है, इसके प्रकार लिखिए। दृष्टि दोष, जैसा कि बच्चों नाम से पता चल रहा है, दृष्टि के अंदर दोष, यानी कि नेत्र जो होती है किसी भी वस्तु का जो प्रतिबिंब होती है वो रेटिना के ऊपर बनाती है और रेटिना के ऊपर जब स्पष्ट प्रतिबिंब बन जाता है तो वस्तु हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, नेत्र की जो, जो लेंस की समंजन क्षमता जो होती है वो कम हो जाती है या ज़्यादा हो जाती है, तो उस स्थिति में कोई भी वस्तु जो होती है उसका प्रतिबिंब स्पष्ट रूप से रेटिना के ऊपर नहीं बन पाता है। इस दोष को हम नेत्र का दृष्टि दोष कहते हैं। और मुख्य रूप से ये जो दृष्टि दोष होता है ये दो प्रकार का होता है। पहला होता है निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, और दूसरा जो होता है ये होता है दूर दृष्टि दोष। इन दोनों ही दोष के अंदर, इन दोनों ही डिफेक्ट के अंदर बच्चों जो प्रतिबिंब होता है वो रेटिना के ऊपर नहीं बन पाता है, या तो रेटिना से पहले बन जाता है या रेटिना के बाद में बन पाता है, जिसकी वजह से रेटिना के ऊपर स्पष्ट रूप से प्रतिबिंब ना बनने के कारण वस्तु जो होती है हमें धुंधली दिखाई देती है या स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देती है। इसी दोष को हम बोलते हैं दृष्टि दोष। दोनों ही दोष बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। दोनों में से कोई ना कोई एक हर साल आपके एग्जाम में आपको निश्चित रूप से मिलता है। अब हम दोष को एक एक करके इनकी स्टडी करेंगे। पहला होता है, इसका पहला क्वेश्चन है, दूरदृष्टि दोष किसे कहते हैं, यह किन कारणों से होता है, इस दोष के निवारण के लिए किस प्रकार का लेंस प्रयुक्त किया जाता है, किरण आरेख द्वारा समझाइए। हर साल आया हुआ है, 2011, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, every year this question repeat होता है। इसको आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे। और इसकी सबसे बड़ी बात होती है कि इसमें डायग्राम जो होता है, यानी कि वस्तु से जो किरण चलती है वो किस तरीके से रेटिना पे बनती है, या रेटिना से पहले उसका प्रतिबिंब बन जाता है या रेटिना के बाद में बनता है, इन चीज़ों को हम ध्यान से समझेंगे। तो सबसे पहले देखें हम कि दूरदृष्टि दोष की परिभाषा क्या होती है। दूरदृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष वो दोष होता है जिसके अंदर दूर की वस्तुएं हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, लेकिन जो पास की वस्तुएं होती हैं, निकट की वस्तुएं होती हैं, वो हमें स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देती हैं। इस दोष को हम बोलते हैं दूरदृष्टि दोष। ये दो कारणों से होता है। मुख्य रूप से इसके जो कारण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, दो कारण होते हैं। पहला कारण होता है नेत्र लेंस की वक्रता कम हो जाए। नेत्र का जो लेंस होता है अगर उसकी वक्रता कम हो जाए, वक्रता कम हो जाए या फोकस दूरी बढ़ जाए। दोनों पॉइंट एक ही बात है, फोकस दूरी बढ़ जाए। और दूसरे पॉइंट में बता सकते हैं कि नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाए। दो कारणों को बच्चे बहुत अच्छे से समझ लेते हैं हम। नेत्र लेंस जो होता है हमारा, नेत्र का जो लेंस होता है, अगर उसकी वक्रता त्रिज्या कम हो जाती है तो नेत्र लेंस की फोकस दूरी जो है वो बढ़ जाती है। यानी कि जो रेटिना पे बनने वाला प्रतिबिंब होता है वो रेटिना के दूर बनता है, स्पष्ट रूप से रेटिना पे न बन के रेटिना के परली पार बनता है, जिससे हमें वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती हैं। तो पहला बहुत ही महत्वपूर्ण कारण दूरदृष्टि दोष का ये होता है। दूसरा कारण होता है नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की जो दूरी होती है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से प्रतिबिंब स्पष्ट रूप से रेटिना पे न बन के रेटिना के परले पार बनता है। इन दोनों स्थितियों को, दोनों कारणों को मैं डायग्राम के द्वारा समझाता हूँ। आप डायग्राम को समझेंगे तो स्पष्ट रूप से ये क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर ये हमारा नेत्र का गोलक होता है। मनुष्य की जो आँख होती है कुछ इस प्रकार से होती है और यहाँ पर जो वस्तु रखी हुई होती है, वस्तु से जो इसका निकट बिंदु होता है वो 25 सेंटीमीटर होता है और यहाँ पर ये नेत्र का लेंस होता है। इस लेंस से होके बच्चों प्रकाश चलता है। तो यहाँ से जो किरणें चलेंगी, ये किरणें लेंस के ऊपर पड़ती हैं और लेंस इन किरणों को आगे सीधे सीधे कहाँ भेज देता है, रेटिना के पार भेज देता है। अगर वास्तव में प्रतिबिंब बनेगा जिसमें कि हमें स्पष्ट रूप से कोई भी वस्तु दिखाई देती है, तो वो प्रतिबिंब यहाँ रेटिना के ऊपर बनना चाहिए, आर पर बनना चाहिए, इस रेटिना के ऊपर। अगर रेटिना के ऊपर प्रतिबिंब बनता है तो कोई भी वस्तु हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देगी। लेकिन यहाँ पर स्थिति क्या हो रही है, जब नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाए, यानी कि ये नेत्र लेंस होता है और ये रेटिना होती है, इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है वह कम हो जाती है, यानी कि जो ये नेत्र का बॉल होता है ये सिकुड़ जाता है, इसकी मांसपेशियां जो होती हैं वो सिकुड़ जाती हैं, जिसकी वजह से ये दूरी कम हो जाती है। तो प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, रेटिना के पार, रेटिना के दूर जाके बन रहा है। इस वजह, इस दृष्टि दोष के अंदर जो वस्तु है हमें स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई दे रही है। दूसरा कारण, इसके अंदर जो वास्तव में इमेज बननी चाहिए वो किस तरीके से बनती है उसको भी थोड़ा हम समझ लेते हैं। ये नेत्र का गोलक होता है, यहाँ पर कोई एन वस्तु रखी हुई है और ये हमारा एस जो होता है निकट बिंदु होता है। यहाँ से इससे जो किरणें चलती हैं वो नेत्र के लेंस से इस तरीके से यहाँ से टकराती हैं, ये यहाँ जाके टकराती हैं। और जो निकट बिंदु होता है, निकट बिंदु से दो किरणें चलती हैं, ये दोनों प्रकाश किरणें इस तरीके से चलती हैं। ये वस्तु रखी हुई है और ये एस जो होता है निकट बिंदु यानी 25 सेंटीमीटर की दूरी होती है। और यहाँ पर जो वास्तव में प्रतिबिंब बनता है वो हमारा इस रेटिना के ऊपर बनता है। इस प्रकार से हमारा जो वास्तव में जिसमें कि स्पष्ट रूप से हमें कोई वस्तु दिखाई देती है, ये हमारा रेखीय आरेख होता है। लेकिन दूरदृष्टि दोष के अंदर क्या होता है, वस्तु जो होती है, वस्तु का प्रतिबिंब जो होता है रेटिना के पार बनता है। इस स्थिति में हम किसी भी वस्तु को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाते हैं। तो सबसे पहले दूरदृष्टि दोष की हमने परिभाषा, परिभाषा क्या होती है, इसमें दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है लेकिन निकट की वस्तुएं स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देती हैं। दूरदृष्टि दोष के कारण नेत्र लेंस की वक्रता कम हो जाए या फोकस दूरी बढ़ जाए और नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाए। तो ये हमारा नॉर्मल विजन होती है जिसमें कि हम सामान्य रूप से किसी भी वस्तु को हम देख सकते हैं। नॉर्मल दृष्टि जो रेटिना के ऊपर इसका प्रतिबिंब बनता है। और ये वाला जो डायग्राम है इसको आप दिखा सकते हैं दूरदृष्टि दोष के लिए। तो सबसे बड़ी अब इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है कि किस प्रकार का लेंस हम प्रयोग करें इस दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए, यानी कि जो प्रतिबिंब है हमारा रेटिना के ऊपर बन जाए उसके लिए हम किस लेंस का उपयोग करते हैं। यहाँ पर जो उत्तल लेंस की अगर व्यवस्था इस तरीके से कर दी जाए, उत्तल लेंस का प्रयोग हम करते हैं। उत्तल लेंस के प्रयोग से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इस प्रतिबिंब को यहाँ के बजाय यहाँ बना सकते हैं। डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर आंखों को चेक करता है, वो देखता है कि जो प्रतिबिंब है वो रेटिना से कितना दूर बन रहा है और उस दूरी को इस रेटिना के ऊपर फोकस करने के लिए हम किस फोकल लेंथ का, किस फोकस दूरी का लेंस इस्तेमाल कर सकते हैं, वो डॉक्टर टेस्ट करके हमारे चश्मे के अंदर उसी लेंस को एडजस्ट कर देते हैं। तो जैसे हम चश्मा लगाते हैं, उत्तल लेंस जो होता है इस लेंस के सामने आ जाता है, जिस कारण वो क्या कर देता है, जो फोकस दूरी हमारी, ये फोकस दूरी बढ़ गई है, इस फोकस दूरी को कम कर देता है, यानी कि जो प्रतिबिंब है यहाँ के बजाय यहाँ बन जाता है, जिस वजह से वस्तुएं हमें स्पष्ट रूप से दिखाई दे जाती हैं। तो दूरदृष्टि दोष को हम इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों में से कोई ना कोई क्वेश्चन हर साल रिपीट होता है। निकट दृष्टि दोष के अंदर क्या होता है बच्चों? निकट दृष्टि दोष में हमें निकट की वस्तुएं, जो दूर की वस्तुएं होती हैं वो तो स्पष्ट दिखाई देती हैं, लेकिन जो निकट वाली वस्तुएं होती हैं वो स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं। यहाँ भी वही दो कारण होते हैं। पहला कारण जो होता है, कारण हम देख लेते हैं, दूरदृष्टि दोष का ठीक उल्टा है। इसके अंदर जो नेत्र लेंस की वक्रता, नेत्र लेंस जो है कि वक्रता बढ़ जाए, नेत्र लेंस की वक्रता बढ़ जाती है या फोकस दूरी कम हो जाती है, फोकस दूरी कम। अभी हमने देखा दूरदृष्टि दोष में क्या हो रहा था, दूरदृष्टि दोष के अंदर नेत्र लेंस की वक्रता, वक्रता कम हो रही थी और फोकस दूरी बढ़ जा रही थी। लेकिन यहाँ निकट दृष्टि दोष के अंदर नेत्र लेंस की वक्रता बढ़ जा रही है और फोकस दूरी जो है वो कम हो जा रही है। दूसरा पॉइंट जो था, नेत्र लेंस और रेटिना, नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी बढ़ जाए। अगर यहाँ पर दूरी बढ़ जाए तो नेत्र गोलक का व्यास भी बढ़ जाएगा, नेत्र गोलक का व्यास बढ़ जाए। इन दो कंडीशन के अंदर जब टेस्ट किया जाता है, आंखों को टेस्ट किया जाता है, तो देखा जाता है कि निकट दृष्टि दोष पाया जाता है। इसके अंदर जो डायग्राम बनेगा वो डायग्राम हम देख लेते हैं। यहाँ पर ये नेत्र गोलक होता है, आई बॉल जिसको हम बोलते हैं, इस तरीके से। इसके अंदर यहाँ पर लेंस लगा हुआ है और जब किरणें इनफाइनाइट से कोई किरणें आती हैं अनंत से, दोनों किरणें इस तरीके से चलती हैं, एक दूसरे के समानांतर या पैरेलल चलती हैं। तो ये कहाँ मिलती हैं जाके, वास्तव में ये कहाँ मिलनी चाहिए? वास्तव में ये रेटिना के ऊपर मिलनी चाहिए। अगर ये दोनों किरणें रेटिना के ऊपर मिलती हैं तो आंख हमारी एकदम स्वस्थ है, यानी कि अनंत की वस्तु को दूर की वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकती है। तो ये सामान्य दृष्टि होती है जिसमें प्रतिबिंब हमेशा रेटिना के ऊपर बनता है। लेकिन निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, निकट दृष्टि दोष का डायग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा। इसमें जो वस्तुएं किरण आती है, ये नेत्र का लेंस होता है, किरण यहाँ से इस तरीके से आ रही है, वस्तु यहाँ पर रखी हुई है, या अनंत से लगा लेते हैं तो अगर कोई वस्तु किरणें अनंत से आ रही हैं, दोनों तरीके से डायग्राम बना सकते हैं, तो वो रेटिना पे ना मिलके रेटिना से पहले ही मिल जाती है, यहाँ पर मिल जाती हैं। ये प्रतिबिंब वास्तव में कहाँ बनना चाहिए था, ये किरणें कहाँ मिलनी चाहिए थी, रेटिना के ऊपर मिलनी चाहिए थी। अगर किरणें रेटिना के ऊपर मिल रही हैं तो क्या हो रहा है, स्पष्ट रूप से प्रतिबिंब बन रहा है। लेकिन इन दो कारणों की वजह से जो प्रतिबिंब है, यानी कि जो किरणें मिल रही हैं वो कहाँ मिल रही हैं, रेटिना से पहले ही मिल जा रही हैं। तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं निकट दृष्टि दोष। इसको आप डायग्राम से भी समझा सकते हैं और परिभाषा के रूप में भी लिख सकते हैं। अब इसका किस तरीके से निवारण होता है, इसके लिए हम किस लेंस का उपयोग करते हैं। इसके लिए जो लेंस उपयुक्त होता है वो अवतल लेंस होता है, यानी कि दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है और निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर हम देखें किस तरीके से इसको दूर करेंगे। ये हमारी आई बॉल होती है, नेत्र का गोलक होता है, और इसके सामने अगर कोई अवतल लेंस रख दिया जाता है, ये नेत्र का लेंस है, तो जब किरणें इससे होके गुजरती हैं तो ये किरणों को थोड़ा सा फैला देता है, यहाँ से इस तरीके से किरणें फैल जाती हैं और जो प्रतिबिंब होता है वो कहाँ बन जाता है, रेटिना के ऊपर बन जाता है। इन किरणों को हम पीछे मिला देते हैं इस तरीके से, यहाँ फोकस के ऊपर मिला देते हैं। तो बच्चों इसको आप समझ सकते हैं, इसके अंदर क्या होता है, नेत्र जो निकट दृष्टि दोष है इसको दूर करने के लिए डॉक्टर लोग कौन से लेंस का इस्तेमाल करते हैं, अवतल लेंस का इस्तेमाल करते हैं। ये अवतल लेंस जो होता है, डॉक्टर क्या करता है, जब आंखों को टेस्ट करता है तो वो देखता है कि प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, रेटिना से पहले बन रहा है, तो देख लेता है कि ये दूरी कितनी है, इस दूरी को मेजर कर लिया जाता है और इस दूरी को मेजर करके जो ज़रूरी उपयुक्त अवतल लेंस होता है उसकी फोकस दूरी निकाल के, फोकल लेंथ निकाल के उस लेंस को लगा दिया जाता है। और उस लेंस को लगाने के पश्चात जो प्रतिबिंब होता है वो कहाँ बनता है, वो रेटिना के ऊपर बनता है, जिससे हमारी इमेज जो है, जिससे हमारे प्रतिबिंब क्लियर हो जाता है और जो निकट दृष्टि दोष है वो दूर हो जाता है। तो बच्चों दोनों ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, मैंने आपको दोनों प्रकार के दोष बताए हैं। सबसे पहले इनकी परिभाषा, इनके कारण, दोनों कारण और सामान्य दृष्टि का डायग्राम और जो निकट दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष का डायग्राम और फिर उसको दूर करने के लिए डायग्राम। दोनों ही क्वेश्चन अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। इन क्वेश्चंस को आप डायग्राम के साथ अगर एक्सप्लेन करेंगे, इस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे तो आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
एक निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति 20 सेंटीमीटर दूर स्थित पुस्तक, पुस्तक को स्पष्टतः पढ़ सकता है। पुस्तक को 25 सेंटीमीटर दूर रखकर पढ़ने के लिए उसे कैसा और कितनी फोकस दूरी का लेंस अपने चश्मे में प्रयुक्त करना पड़ेगा। कभी-कभी इस तरीके से आपको न्यूमेरिकल पूछ लिया जाता है जो निकट दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष के ऊपर बनते हैं। हमारा जो सिद्धांत होता है वही होता है जो कि हम अवतल लेंस के और उत्तल लेंस के लिए फॉर्मूले इस्तेमाल करते हैं, सारे नियम वही होते हैं। फॉर्मूला जो हमारा होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U. यहाँ पर हमें यही देखना है कि क्वेश्चन के अंदर हमें दिया क्या गया है और हमसे पूछना क्या चाहते हैं। तो सबसे पहले न्यूमेरिकल सोल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, क्वेश्चन के अंदर क्या दिया हुआ है। यहाँ पर हमें u बराबर माइनस पच्चीस सेंटीमीटर, क्योंकि वस्तु जो होती है हमेशा दर लेंस के सामने रखी जाती है, तो लेंस के सामने जितनी भी दूरियाँ होती हैं वो ऋणात्मक ली जाती हैं। तो यहाँ पर लेंस की वस्तु से जो दूरी है u बराबर हम इसको माइनस पच्चीस सेंटीमीटर लेंगे। और यहाँ पर हमें प्रतिबिंब कहाँ बनाना है, v बराबर माइनस पच्चीस सेंटीमीटर, यानी लेंस के किधर बनाना है, लेंस के जो v होगा, v को माइनस कब लेते हैं, जब प्रतिबिंब जो है लेंस के सामने बनता है। अगर लेंस के पिछली तरफ बनेगा तो उसको v को हम प्लस लेंगे, लेकिन हमें लेंस के सामने बनाना है तो क्या लेंगे, उसको माइनस में लिया जाता है। तो ये दोनों दूरी हमें दी हुई हैं, वस्तु की दूरी और प्रतिबिंब की दूरी माइनस पच्चीस सेंटीमीटर और v बराबर माइनस वन ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमें क्या निकाल देना है, फोकस दूरी निकाल देनी है। इन कंडीशन में हमें पता चल जाएगा कि हम किस फोकस दूरी का लेंस जो है अपने चश्मे के अंदर प्रयुक्त करेंगे। तो फॉर्मूला हमारा वही है, one upon F equal to one upon V minus one upon U. मान रख देते हैं, one upon F equal to V का मान minus one upon twenty, U का मान minus one upon minus twenty five equal to minus one upon twenty plus one upon twenty five. इन दोनों का लघुत्तम ले लेंगे, कितना आ जाएगा, सौ आ जाएगा, सौ। तो यहाँ पर माइनस पाँच प्लस चार बटे सौ बराबर यानी कि माइनस एक बटा सौ। तो one upon F equal to कितना आ गया बच्चों, one upon F equal to minus एक बटा सौ और एफ बराबर माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर। ये हमारा आंसर है। यानी कि हमें कौन सा लेंस प्रयुक्त करना होगा, माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर दूरी का। और फोकस लेंस, जो फोकस दूरी है वो माइनस में आ रही है, तो लेंस कौन सा इस्तेमाल करना पड़ेगा, अवतल लेंस इस्तेमाल करना पड़ेगा।
तो इस तरीके को क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए क्या ट्रिक है, सबसे पहले देख लेंगे लेंस का फॉर्मूला वही प्रयुक्त होता है। क्वेश्चन के अंदर हमें क्या दिया हुआ है, यू के और वी के हम साइन प्रॉपर ले लेते हैं। प्रॉपर साइन के साथ क्वेश्चन करेंगे तो ही आंसर सही आएगा। अगर जरा सा भी कहीं माइनस का प्लस हो गया, प्लस का माइनस हो गया तो आंसर गलत हो जाएगा। और इस फॉर्मूले के अंदर आप वैल्यू पुट करके कैलकुलेट कर देंगे, आंसर बिल्कुल सही आ जाएगा। अगर फोकस दूरी माइनस में आती है तो लेंस हम कौन सा लेना है, अवतल लेना है। और अगर फोकस दूरी प्लस में आती है तो लेंस कौन सा लेना है, उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस लेना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन फिर से वही दिया हुआ है, एक मनुष्य चश्मा पहनकर 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी पुस्तक को स्पष्ट पढ़ सकता है। चश्मे में प्रयुक्त लेंस की क्षमता माइनस टू डायोप्टर है। बिना चश्मे के मनुष्य किस दूरी पर रखी पुस्तक को पढ़ सके, यानी किस दूरी पर रखी पुस्तक पढ़ सकता है, यानी कि यहाँ पर क्या करना है, हमें दूरी निकालनी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्वेश्चन के अंदर बच्चों हमें क्या-क्या दिया है, क्वेश्चन के अंदर हमें क्या-क्या दिया हुआ है। पावर दी हुई है, लेंस की क्षमता कितनी है, माइनस दो डायोप्टर। लेंस की क्षमता को हम किसके अंदर मापते हैं, डायोप्टर के अंदर मापते हैं। और u बराबर माइनस पच्चीस सेंटीमीटर, यानी कि लेंस की वस्तु से दूरी कितना दिया हुआ है, पच्चीस सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर दिया हुआ है और u को हमेशा माइनस में लिया जाता है। अब इसमें क्या निकालना है, हमें फोकस दूरी निकाल लेते हैं। फोकस दूरी का सूत्र होता है सौ बटे पी, यानी कि सौ बटे माइनस दो, यानी कि माइनस पचास सेंटीमीटर। लेंस की फोकस लेंथ, फोकस दूरी कितनी आई है, माइनस पचास सेंटीमीटर। ये सूत्र सभी बच्चे जानते हैं। फोकस दूरी जो होती है पावर का उल्टा होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है। अब क्या करना है, अब हम इसको v वही फॉर्मूला लगाना है, one upon F equal to one upon V minus one upon U. इससे हम क्या निकालेंगे यहाँ पर, इस फॉर्मूले से हमारा v निकल आएगा, यानी कि प्रतिबिंब की लेंस से कितनी दूरी है। तो यहाँ पर मान रख देते हैं, f का मान हमने निकाल दिया वन अपॉन माइनस फिफ्टी बराबर वन अपॉन we हमें निकालना है, और जो u दिया हुआ है कितना दिया हुआ है, माइनस एक बटा माइनस पच्चीस। इसको सोल्व कर लेंगे, कितना आ जाएगा, एक बटे पच्चीस प्लस एक बटा वी. तो एक बटा वी बराबर माइनस एक बटा पच्चीस माइनस एक बटा पचास, लघुत्तम पचास आ जाएगा, माइनस दो माइनस एक बराबर माइनस तीन बटे पचास, यानी कि v बराबर का मान आ गया माइनस पचास बटे तीन बराबर माइनस सोलह दशमलव छः सात सेंटीमीटर। यानी कि प्रतिबिंब से लेंस की दूरी कितनी होगी? माइनस सोलह दशमलव छः सात सेंटीमीटर। तो बिना चश्मे के मनुष्य इस दूरी पर वस्तु को रखकर पढ़ सकता है। तो इसको आप बच्चे सोल्व कर लेंगे सभी, उसी तरीके से सोल्व करना है, दिया क्या है, निकालना क्या है। धन्यवाद।